Hello students, I am Aarti और मैं आप सबका वेलकम करती हूँ to ARTI EDUCATION WORLD। Dear students, इस वीडियो में हम आपकी Class 6 की इंग्लिश सब्जेक्ट की worksheet नंबर 20 पढ़ेंगे, जिसकी डेट है 7 December 2020। प्यारे बच्चों, नेम ऑफ द स्टूडेंट में आपको अपना नाम लिखना है, name of the class teacher में आपको अपने क्लास टीचर का नाम लिखना है। ठीक है, चलिए आज की वर्कशीट शुरू करती हैं, उसको अच्छे से समझते हैं और जो भी उसमें करने को दिया गया है वो सब करते हैं। तो बच्चों, सबसे पहले आप ये दो पिक्चर देख पा रहे हो, ये क्यों देख पा रहे हो पता है? Think of some special days in an year when people fly kite. आपको ऐसे तीन, अ, दिन स्पेशल दिन ढूंढने हैं, कुछ तीन नहीं कुछ स्पेशल दिन ढूंढने हैं जब लोग पतंग उड़ाते हैं। तो ये जो लड़का है ना, उसी के बारे में सोच रहा है, कौन से वो दिन होते हैं। अब ये और इसको आपको क्या करना है, also colour the kite given, और ये जो काइट दी गई है इसको भी आपको बनाना है। अगर आप वर्कशीट पे करते हैं तो इसको कलर कर लेना, अगर आप कॉपी में करते हैं तो एक पतंग को बनाना और उसके अंदर कलर कर लेना। ठीक है, चलिए तो हम तीन दिनों के नाम लिखते हैं जब हम अपनी काइट को उड़ाते हैं जब लोग। तो कौन-कौन से दिन होते हैं बच्चों? वो, वो होता है, एक तो आपका होता है मकर संक्रांति। ठीक है, तो आप लिख लीजिए यहाँ पे मकर संक्रांति। चलिए मैं आपको नीचे इसका आंसर दिखाती हूँ आपको कैसे लिखना है। देखिए बच्चों, ये लिख देंगे आप, सबसे पहले आप लिख देंगे इंडिपेंडेंस डे, फिर लिख देंगे मकर संक्रांति और फिर लिख देंगे बसंत पंचमी। ठीक है, ये तीनों जो आपका वो जो जगह दी गई है ना उस पर लिख देंगे आप ये तीनों नाम। ठीक है, चलिए, क्योंकि इससे आपको समझ में नहीं आता स्पेलिंग, इसलिए मैंने आपके लिए ये नाम लिख दिए हैं। चलिए अब आ जाते हैं दूसरे, जो पहला क्वेश्चन है, ये तो ऐसे ही सोचने को बोला था। पहला क्वेश्चन जो हमने पोम पढ़ी थी उससे, a dash kite looks bright in the sky. एक जो पतंग होती है आसमान में कैसी दिखती है, चमकीली दिखती है। इट डिप्स एंड डाइव्स, ये ऊपर नीचे जाते हुए, तो क्या आ जाएगा इसके, ये आ जाएगा पहला, तो पहला आप यहाँ पे भर देंगे न्यू। ठीक है, ये आ गया आपका new kite. It pulls it string and flies like a dash on waves, और जब हम इसका धागा खींचते हैं तो ये ऐसे उड़ती है जैसे एक पानी का जहाज होता है। तो ये हो गया आपका सेकंड वाला, यहाँ पे आप भर देंगे शिप। ठीक है बच्चों, उसके बाद आपको क्या करना है, the wind helps it ride and reach the maximum. अब जो हवा होती है उसकी ऊंचा चढ़ने में उसकी मदद करती है और मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा हाइट पर पहुंचने में। तो ये हो गया आपका तीसरा, तो यहाँ पे आप लिख देंगे H E I G H T height. ठीक है, the rest at the top in the sky when the dash fall, और जब हवा रुक जाती है तो क्या होती है, ये ऊपर ही रेस्ट करने लगती है, तो इसमें आ जा, ये आ जाएगा आपका विंड।
उसके बाद you wind the dash of the kite when slacks, आप उसका क्या करना है, जब वो थोड़ी लूज पड़ जाए आप उसका स्ट्रिंग को बांध दीजिए। तो यहाँ पे आप लिख देंगे स्ट्रिंग, ठीक है बच्चों, ये आपका स्ट्रिंग हो गया। व्हेन अ न्यू विंड, और जब एक नई हवा आती है, यू अनविंड इट अगेन, तो ये क्या होता है, ये बहने लगती है और आप इसको क्या कर देंगे, इसको अनविंड कर देंगे। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे बच्चों, यहाँ पे लिख देंगे ब्लोज, ठीक है, इसको नई हवा फिर से उड़ाती है। The new wind fills new the wings of the kite with dash and goes up again. अब क्या होती है, जो नई हवा आती है इसके जो पंखों को पंख, जो पंख हैं उसमें हवा भर देती है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका एयर, ठीक है, ये आपका छठा था, ये सातवां, बिल्कुल कुछ नहीं करना, सीरियल से दिए गए हैं, बस ये थोड़ा सा चेंज है। वन के बाद थ्री, फिर टू, फिर four five six seven, four five six seven, तो लाइन से लगे हुए हैं। हो गया आपका पहला क्वेश्चन। अब आ जाते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरे क्वेश्चन में कुछ भी नहीं करना, बस मैचिंग करनी है जो आपको बहुत पसंद आती है। तो चलिए कर लेते हैं मैचिंग। सबसे पहले दिया हुआ है क्रस्ट, तो क्रस्ट का मतलब होता है एट द हाईएस्ट पॉइंट, तो आप इससे इसको मैच कर देंगे और यहाँ पे लिख देंगे ए, ठीक है। रैगडर का मीनिंग होता है अगलियर, तो आप इससे इसको मैच करेंगे और यहाँ पे लिख देंगे बी। फ्लैप्स, फ्लैप्स होती है जो आवाज़ करती है, जो पतंग, तो उसको फ्लैटर भी बोलते हैं उसकी आवाज़ करने को, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये हो गया सी। स्लैक, स्लैक का मतलब होता है जब लूज पड़ती है, तो ये हो गया आपका डी। ये हो गई आपकी आसान सी मैचिंग। ओके स्टूडेंट्स, चलिए मेरे प्यारे बच्चों अब चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन भी बड़ा आसान सा है। तीसरे क्वेश्चन में क्या करना, क्या करना है बच्चों, इसमें आपको राइमिंग वर्ड लिखने हैं जो आपकी पोम से आए हैं और आपको लिखकर बस लिख देना है, क्योंकि इसमें आपको नहीं दिया गया है। आप अपनी जो बुक है, जो आपकी बुक है उसमें से देखेंगे इंग्लिश की और देखना उसमें मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो चलिए करते हैं एक एक करके। तो बच्चों आपकी पोम में से न्यू का होता है राइमिंग स्कीम क्या होती है, न्यू को जो बोलने में हमें एक सा लगे बाद में, तो न्यू का आपका हो जाएगा ब्लू, टेल का हो आपका ब्लोज, ब्लोज क्या का था आपका गोज, ठीक है, और सी का था आपका ट्री, और आपका सेल क्या आया, सेल का क्या आया था बच्चों, सेल का आया था आपका टेल का, टेल का आया था आपका क्या वर्ड आया था, लेट मी थिंक, सोचती हूँ मैं और बताती हूँ आपको। टेल का बच्चों आपका सेल आया था, है ना, इजी सा जो वो ये बताया था कि जो समुद्र की तरह जो उसकी ये होता है, चलने लगता है, सेल करने लगता है, तो हमारे सारे हो गए, है ना। न्यू भी हो गया, ब्लोज सी में न्यू मैंने आपको पहले बता दिया, और टेल का हो गया आपका सेल। तो ये हो गई आज की आपकी इंग्लिश की वर्कशीट। बच्चों अगर आपको वीडियो से हेल्प मिलती है तो आपको क्या करना है, लाइक कमेंट शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है चैनल को विद नोटिफिकेशन बेल, जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you students.